चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाईए और हार एक न्यूज सबसे पहले पाईए अजेह दिवगन की फिल्म बातसाहो का टेलर रिलीज किया जा चुका है जिसे देखकर हम बस ये देखते ही रहे गए जैसा कि फिल्म के टीजर से अंदाजा लगाया जा रहा था कि टेलर के बाद या पक्का हो गया कि या एक दम एक्शन पैक फिल्म होने वाली है जिसमें आजेह दिवगन, इमरान हासमी, इलियाना, इशा गुपता, बिद्दु, जमाल और संजे मेसा जैसे मजे हुए कलाकार नजर आने वाले हैं जो अपनी अधैकारी का जोगर दिखाएंगे साथी इसमें लोगों को सनी लियोन का हाट डांस भी देखने को मिलेगा एक तरफ से बोला जाये तो या एक दमदार बॉलीवूड फिल्म होने वाली है जिसमें जवरदस डायलोग के साथ साथ खूप सारा एक्शन देखने को मिलेगा फिल्म का टेलर मुंबई में लांच किया गया जहां सब लोगों मीडिया से मुखाबित हुए क्योंकि बॉलीवूड में हाली में जब हैरी मिट सेजल जैसे फिल्मों के सफलता देखी तो मीडिया ने इनसे या सवाल पूश डाला आखिर इन लोगों ने इस मामले पर क्या सोचना है इस पर एजय देव ने कहा कि मुझे लगता है कि आडियंस ही होती है जो फिल्में हिट कराती या फ्लॉप कराती है वो हमें कभी भी यह बताती है कि यह हमें नहीं करना चाहिए फिर आपने यह क्यों किया आपको बस उनकी बात सुननी चाहिए क्योंकि वो लोग हमसे बहुत प्यार करते है उन्हें पता है कि आप में क्या देख रहे है तो उनकी बात हमेशा सुननी चाहिए वैसे अजय दिव इनकी बातों में दमतो है बस कोई फिल्म काम नहीं करती तो उससे ओडियंस को यही संदेश होता है कि आपको ऐसी फिल्म नहीं बनानी चाहिए अब बॉलिवुड स्टार इस बात को कितना समझते हैं यह तो आने वाला बक्त ही बता पाएगा